नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति।
नमस्कार, श्री कृष्णा श्री राधे। बहुत स्वागत है हमारे इस खास सेगमेंट jyotish disha satya ki raah में स्पेशल वीडियो के साथ उपस्थित हो चुका हूं। कई सारे विषय, कई सारे विचार, कई सारे मस्तिष्क में कौंधते रहते हैं, क्या दे दें, क्या दे दें, कितना दे दें। इसी क्रम में आज हम जो आपको बताने जा रहे हैं वो एक खास श्रृंगार से संबंधित है। माताएं बहनें चूड़ियां पहनती थी, पहनती भी हैं, लेकिन अब वो चूड़ी की जगह चूड़ा हो गया है। कहाँ से नाम चला, क्या चला, हम खैर इस पे नहीं जाना चाहते हैं, लेकिन आज हम जिस चूड़ी पर चर्चा करेंगे आप सब शायद गेस कर चुके होंगे कि अगर हम इस विषय को लेकर आए तो मतलब बड़ी बात है। कांच की चूड़ी और आपका जीवन, माताओं बहनों के लिए खास तौर पर कांच की चूड़ी अब सिर्फ यदा कदा पार्टी और फंक्शंस आदि में माताओं बहनों के हाथों में देखने को मिलती है, साड़ी और लहंगे और सूट आदि की मैचिंग के साथ साथ। लेकिन सामान्य रूप से वो नहीं धारण करना चाहती हैं या शायद संभलता नहीं, जो भी रीज़न हो, तमाम तरह से आप लोग तर्क दे सकते हैं। टूट जाया करता है, नहीं संभल पाता, बर्तन आदि धुलते समय बच्चे को के बच्चे के केयर के समय में, तमाम तरह से धारणाएं हैं। अब ये तो आपको देखना है कि भैया संभल रहा है कि नहीं संभल रहा है, लेकिन पहनने का लाभ क्या है इस पर आज हम जरूर बताएंगे आपको। चूड़ी से सीधा सीधा संबंध चंद्रमा और शुक्र का होता है। कांच और श्रृंगार, रंग अलग-अलग होने के कारण उस खास ग्रह का प्रभाव और आ जाता है। जैसे फॉर एग्जाम्पल, आप पीले रंग की चूड़ी पहनती हैं कांच की, तो चंद्र और बृहस्पति कनेक्टेड हो गए। चंद्र बृहस्पति मिलकर के गज केसरी नामक योग बना दिए। आपके निर्णय लेने की क्षमता में कई हजार गुना की वृद्धि कर दी है। महिलाओं के वर्चस्व में प्रकारांतर से लाभ भले उनको दिखता हो, स्वावलंबन में, डोमिनेशन में, स्वावलंबन है तो पैसे में, मूलतः उनके सुख में बहुत कमी आई है।
इसके पीछे के सबसे बड़े कारणों में एक कारण इनकी जीवन शैली और जीने का आधार रहा है। उन्हीं शैलियों में से एक शैली हमने लिया आज, कांच की चूड़ी। तो चंद्रमा और शुक्र के साथ इसका संबंध, चंद्रमा कौन? आपका सुख, आपका चतुर्थ भाव, आपका अंतरात्मा, आपका ममत्व, आपका मातृत्व, वो चंद्रमा है। चंद्रमा अर्थात नारी, चंद्रमा अर्थात आप स्वतः। तो जब आप कांच की चूड़ी नहीं पहनेंगी, साल भर में एक बार, दो बार, बहुत ज़्यादा चार बार, राखी आ गया, तीज आ गया, हरतालिका, करवा चौथ आ गया, एक दो शादी ब्याह आ गया, दिवाली होली आ गई, मतलब उंगलियों पर गिनने वाले दिन, 365 में से दस दिन भी नहीं रहता है। तो आपने अपने जीवन से चंद्रमा के एक बहुत बड़े हिस्से को काट के बाहर कर दिया, फेंक दिया, उसका प्रभाव समाप्त हो गया। आज की तारीख में देखिए माताओं के साथ बच्चों का संबंध कैसा है, बड़ा सा क्वेश्चन मार्क है, बहुत बड़ा सा क्वेश्चन मार्क। तो ये जो बहुत बड़ा कारण बना है, इस कारण को आप हल्के में ना लीजिए। कोशिश करिए कि आप कम से कम सप्ताह में दो दिन, भाई आपसे एकदम नहीं संभलता है, एक उपाय के तौर पर सप्ताह में कम से कम दो दिन, एक सोमवार के दिन और एक गुरुवार के दिन कांच की चूड़ी जरूर पहनिए। इससे आप देखेंगे कि आपके अंदर अलग तरह के निर्णायक क्षमताओं का एक भंडार, एक पुंज इकट्ठा होने लग जाएगा, एक दिव्य तेज आपके अंदर आने लग जाएगा, एक प्रभाव जो चंद्रमा बृहस्पति का होना चाहिए वो आपके अंदर भरने लग जाएगा। और सबसे बड़ी चीज, आपके जीवन में सुख की कमी, जो चाहे पति के रूप में रहा हो, चाहे बच्चों के रूप में रहा हो, चाहे माता-पिता के साथ के संबंधों के रूप में रहा हो, उसकी कमी पूरी होने लग जाएगी। तो हम उम्मीद करते हैं कि आज के बाद से अब प्लास्टिक की चूड़ियों को बाय बाय और कांच की चूड़ियों को हाय हाय करना है, मतलब उनको बुलाना है, अपनी तरफ आकर्षित करना है और इस वीडियो को दबा करके शेयर करना है। अपने जितने भी व्हाट्सएप ग्रुप हैं आपके, सब पर आप शेयर कर डालिए, हर जगह पहुंचाइए। हो सकता है कि एक छोटी सी पहल आपकी किसी के जीवन में खुशियों का आधार बन जाए। सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल को और देखते रहिए। फिर मिलेंगे, चलता हूं। नमस्कार, श्री राधे।
अधिक जानकारी व अपॉइंटमेंट के लिए संपर्क करें double nine one zero two nine one eight five zero और double nine double nine zero two four zero double nine.